नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Tasty vyanjan में। मैं आज बनाने जा रही हूँ पीनट बटर, जो कि मार्केट में बहुत ही costly मिलता है और पीनट बटर के फ़ायदे बहुत सारे हैं। मैं आगे आप लोगों को वीडियो में बताऊंगी कि इसके और बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, जैसे कि पीनट बटर में प्रोटीन का बेस्ट सोर्स पाया जाता है, फाइबर भरपूर मात्रा में होती है जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा रखता है। वैसे मार्केट में जो पीनट बटर मिलते हैं उसमें अधिकतर सॉल्ट और शुगर मिले रहते हैं, जो कि एक अच्छे पीनट बटर की पहचान नहीं होती है। तो मैं बिना शुगर के पीनट बटर बनाने वाली हूँ, तो वीडियो अंत तक के देखिएगा और अगर थोड़ी भी पसंद आती है तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो ज़्यादा बात नहीं करते हैं, चलिए शुरू करते हैं पीनट बटर बनाना। पीनट बटर बनाने के लिए मैंने ले लिया है Moongfali लगभग 200 ग्राम। ये कच्चा Moongfali है और अब इसे हम भून लेंगे। मैंने ले लिया एक कढ़ाई, आप कोई भी बर्तन में Moongfali भून सकते हैं। बिना घी, बिना तेल, बिना बटर के हमें इसे सूखा ही रोस्ट करना है। मैंने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है और इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा। ये कैसे पता चलेगा कि Moongfali रोस्ट हो रहा है, तो मैं आप लोगों को इसकी आवाज़ सुना देती हूँ। ये हल्का सा चिटकने की आवाज़ आएगी। अगर हम तेज़ फ्लेम पे Moongfali को भूनेंगे तो ये ऊपर से जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसलिए मीडियम फ्लेम पे ही मैं इसे भून रही हूँ। इसे भूनने में मुझे 10 मिनट लग गए। Moongfali में भारी मात्रा में फाइबर पाया जाता है। अगर मैं इसके फ़ायदे की बात करूं तो ये वीडियो बहुत ही छोटा हो जाएगा, क्योंकि इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो जो लोग पीनट बटर मार्केट से लाके खाते हैं वो एक बार घर पे बना के खाएं, और जो लोग कभी पीनट बटर नहीं खाए हैं वो भी घर पे बना के एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, ये अच्छे से भुन गए हैं Moongfali हमारे। और अब इसी स्टेज पे मैं गैस बंद कर दूंगी और इसे 2 मिनट के लिए चलाते रहूँगी, क्योंकि अभी कढ़ाई गरम है तो ये नीचे से लग ना जाए इसलिए। और अब मैं थोड़ा सा ठंडा हो गया है, इसे मैं एक प्लेट में खाली कर लूँगी। और अब हमें इसका जो छिलका है वो निकालना है। आप या तो कपड़े पे रख के अच्छे से मसल के इसका छिलका निकाल लीजिए, या जैसे मैं दिखा रही हूँ वीडियो में, आप वैसे भी इसे निकाल सकते हैं। अभी ये गर्म नहीं है तो हाथ से बहुत आसानी से मैं इसे छू पा रही हूँ। और अब ऐसे ही सारे मैं छिलके और Moongfali अलग कर लूँगी। ये मैंने Moongfali अच्छे से छिलका हटा दिया है मैंने Moongfali का। अब मैं इसे एक जार में डाल के इसे पीसूँगी, क्योंकि Moongfali में खुद का तेल होता है तो हमें इसका पेस्ट बनाने के लिए, उसका बटर बनाने के लिए और भी किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा। अभी फ़िलहाल मैं इसका एक पाउडर बना रही हूँ। और अब मैं इसमें 2 पिंच नमक डाल दूँगी, 1 चम्मच तेल डाल दूँगी। आप कोई सा भी तेल ले सकते हैं, मैं सोयाबीन का तेल ले रही हूँ यहाँ पे, बस जिसमें स्मेल मत हो वो वाला आप तेल ले लीजिए। और 1 चम्मच मैं शहद ले लूँगी। तो मैं इसमें शुगर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, मैं शहद डाल के पीनट बटर बनाऊँगी। ये हल्का हल्का पेस्ट फॉर्म में आ रहा है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और फ़ायदे के साथ साथ ये बहुत Tasty भी होता है। और अगर हम इसे ब्रेड में लगा के खाएंगे तो वो एक बहुत ही Instant breakfast भी बन जाता है और जिससे हमें एनर्जी मिलती है और जल्दी भूख भी नहीं लगती इसे खाने के बाद। ये हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें विटामिन ए पाया जाता है जो कि हमारे आँखों के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें मैग्नीशियम भी पाया जाता है जो कि बोन्स के लिए बहुत अच्छा होता है। विटामिन ई होता है और इसके कई सारे फ़ायदे हैं, लेकिन काफ़ी सारे रेसिपीज़ में भी काम आता है। इसमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, कैल्शियम, आयरन, और जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उनके लिए अगर ये पीनट बटर उन्हें दिया जाए तो उनका डायबिटीज़ भी काफ़ी हद तक के कम रहता है। और जिनकी हाई बीपी की प्रॉब्लम होती है, हाई बीपी भी ये मेंटेन करता है। इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं और ये टेस्ट में बहुत ही अच्छा लगता है। और इसे 10 मिनट पीसने के बाद ये पेस्ट बन गया है। इसमें तेल एकदम ऑप्शनल है, थोड़ा सा क्रीमी टेक्सचर आए इसलिए मैं तेल इसमें डाली हूँ। आप लोग चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, पूरा ही ऑप्शनल है। और आप ये देखिए ये कितना क्रीमी बटर बन के तैयार हुआ है।
आप इसे काफ़ी सारी रेसिपीज़ में यूज़ कर सकते हैं, ये सभी में बहुत अच्छा लगता है। मैं इसे फ़िलहाल ब्रेड में लगा के आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये कितना क्रीमी टेक्सचर का पीनट बटर बना है। ये देखिए पीनट बटर की कंसिस्टेंसी, ये बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है और बहुत ज़्यादा रनी कंसिस्टेंसी का भी नहीं है। ये ब्रेड पे बहुत ही अच्छे से अप्लाई होगा। ये देखिए। अगर आप लोगों को मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक कर दें, और जिन्होंने अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया और मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। अब मैं आप लोगों को पीनट बटर ब्रेड में भी लगा के दिखा देती हूँ। मैंने यहाँ पे लिया है वाइट ब्रेड, आप लोग चाहें तो ब्राउन ब्रेड का भी यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। हम इसे काफ़ी सारी सैंडविच में यूज़ कर सकते हैं, बेक्ड रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा रहता है और आप इसे काफ़ी दिन तक के स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा ब्रेकफास्ट है जो बहुत जल्दी बन जाता है और पीनट बटर बहुत ही हेल्दी होता है। जैसे कि मैंने इस वीडियो में आप लोगों को काफ़ी सारे इसके गुणवत्ता बताए हैं, तो आप लोग घर में पीनट बटर बनाएं और मुझे अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
तो कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो? अगर पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरा चैनल और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आप तक के पहुंच सके। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी है Tasty vyanjan 11। Thank you.